Hello everyone, this is Mithlesh Yadav here and today we are starting the very important subject that is solid mechanics, which is also known as strength of materials. इसको strength of materials भी बुलाया जा सकता है। तो स्टार्ट कर लेते हैं बहुत ही बेसिक से। बिल्कुल मैं ये मान के चल रहा हूँ आपको कुछ भी नहीं आता है, आप जीरो बन के समझेंगे, जीरो से हीरो हम आपको बनाते हैं इस प्लेटफॉर्म पे। कोई अगर आपसे पूछे, कोई अगर आपसे पूछे Strength of Materials का मतलब बताओ, कोई आपसे पूछे कि Strength of Materials का मतलब बताओ, तो ही विल सिंपली से मटेरियल्स की स्ट्रेंथ। बट स्ट्रेंथ होती क्या है? देखो दो चीज़ें होती हैं अगर किसी भी चीज़ की फेलियर की बात करते हैं तो। अगर मैं आपसे पूछूं, अगर मैं आपसे पूछूं कि कोई बीम है, अगर मैं आपसे पूछूं कि ये एक बीम है, ये फेल हो सकता है, समझो कंसेप्ट समझना। अगर मैं आपसे पूछूं ये पेन, ये बीम है, फेल हो सकती है, तो फेल होने का मतलब हमेशा दो चीज़ें होती हैं। फेल होने का मतलब हमेशा दो चीज़ें होती हैं। The first thing is that failure can be on the basis of strength criteria and second thing is failure can be on the basis of stiffness criteria. Strength of material start करने से पहले कुछ बेसिक चीज़ें हैं उनको हम लोग देख लेते हैं। जो इंजीनियरिंग मैकेनिक्स होता है, इंजीनियरिंग मैकेनिक्स जो है उसको हम लोग दो पार्टों में तोड़ देते हैं। इंजीनियरिंग मैकेनिक्स को दो पार्टों में तोड़ देते हैं। पहला पार्ट जो होता है वो होता है मैकेनिक्स ऑफ सॉलिड और दूसरा पार्ट जो होता है फ्लूइड मैकेनिक्स। जो स्टेट्स ऑफ मैटर्स होता है वो तीन होते हैं, या तो कोई भी मैटर जो है सॉलिड में होगा, या भी या तो कोई मैटर लिक्विड होगा, या फिर गैस होगा। यही तीन मैटर्स होते हैं किसी भी मटेरियल्स का जो स्टेट होता है, यही तीन चीज़ होती है, या तो सॉलिड होगा, लिक्विड होगा, या फिर गैस होगा। तो जो हम लोग सॉलिड की जो स्टडी करते हैं उसको हम लोग बोल देते हैं मैकेनिक्स ऑफ सॉलिड, और जो लिक्विड और गैस का जो स्टडी करते हैं उसको हम बोल देते हैं फ्लूइड मैकेनिक्स। क्योंकि लिक्विड और गैस जो होता है उसके मॉलिक्यूल्स जो होते हैं वो मूव करते हैं, उसमें मोशन होता है, तो इसलिए दोनों को एक कैटेगरी में रख के उसको हम फ्लूइड मैकेनिक्स में पढ़ते हैं। और जो हमारे पास ये जो सॉलिड होते हैं इसके मॉलिक्यूल्स जो होते हैं मोशन नहीं होता है इसके मॉलिक्यूल्स का, इसलिए इसको हम मैकेनिक्स ऑफ सॉलिड सेपरेटली पढ़ते हैं। तो जो मैकेनिक्स ऑफ सॉलिड होता है, मैकेनिक्स ऑफ सॉलिड होता है उसको अगेन हम दो पार्टों में तोड़ लेते हैं कि जो हमारे पास सॉलिड बॉडी होता है, सॉलिड बॉडी होता है या तो डिफॉर्मेबल बॉडी होगा, डिफॉर्मेबल का मतलब वो बॉडी इलास्टिक होगा, डिफॉर्मेशन होगा उसके, उस बॉडी में डिफॉर्मेशन होगा। सिंपली कि यदि हम उसके ऊपर फोर्स लगाएंगे, उस बॉडी के ऊपर फोर्स लगाएंगे, फोर्स का मतलब कि एक्सटर्नल फोर्सेस, एक्सटर्नल फोर्सेस जब उस बॉडी पे लगेगा तो उसके अंदर डिफॉर्मेशन हो जाएगा, तो उसको हम लोग क्या बोल देते हैं, डिफॉर्मेशन बॉडी। तो जो डिफॉर्मेशन बॉडी होता है, डिफॉर्मेशन बॉडी को हम लोग किसके अंदर पढ़ते हैं, Strength of Materials के अंदर पढ़ते हैं। और दूसरे टाइप का जो बॉडी होता है वो क्या होता है, रिजिड बॉडी होता है। तो रिजिड बॉडी को हम लोग किसके अंदर पढ़ते हैं, मैकेनिक्स में पढ़ते हैं। तो ये क्लियर हो गया कि जो strength Of Material है उसमें ऑलवेज हम लोग क्या करते हैं, किसमें पढ़ते हैं, Strength Of Materials में पढ़ते हैं। Strength Of Materials में हम लोग कौन से बॉडी के बारे में स्टडी करते हैं, हमेशा हम डिफॉर्मेबल बॉडी के बारे में स्टडी करते हैं। और जो मैकेनिक्स होते हैं उस मैकेनिक्स में हम लोग रिजिड बॉडी के बारे में बात करते हैं। तो जो रिजिड बॉडी होते हैं या तो स्टेटिक होगा या तो फिर डायनामिक होगा। स्टेटिक का मतलब जो होता है कि बॉडी जो है रेस्ट में है, और डायनामिक का मतलब जो होता है बॉडी जो है मोशन में है। स्टेटिक मीन्स ये होता है कि बॉडी इज एट रेस्ट, और डायनामिक जो होता है बॉडी इज इन मोशन। तो जो डायनामिक होता है उसमें भी दो पार्ट होते हैं, या डायनामिक जो होते हैं या तो फिर काइनेमेटिक्स होगा या फिर कैनेटिक्स होगा। काइनेमेटिक्स का मतलब हो जाता है dealing with motion without considering the cause of motion, और कैनेटिक्स जो होता है वो होता है we are dealing with motion but by considering the cause of motion. Motion का मतलब जो होते हैं जो फोर्सेस वगैरह होते हैं, तो इसमें जो मोशन के जो कॉज होते हैं उसको हम लोग कंसीडर करते हैं कैनेटिक्स में, और जो काइनेमेटिक्स होते हैं उसमें हम जो, जो कॉज होते हैं मोशन होने का उसके उस कॉज को हम कंसीडर नहीं करते हैं। तो स्टेटिक का मतलब सिंपली हो गया कि बॉडी रेस्ट में है, और डायनामिक जो होते हैं वो बॉडी मोशन में होते हैं। तो ये हमको मैकेनिक्स का पार्ट है। अब हम देखते हैं कि मैकेनिक्स होता है क्या। सिंपल कुछ कुछ बेसिक टर्म है उसके बारे में हमको जानकारी होनी चाहिए, ताकि इजीली जो आगे जो है रिलेशन बनाने में जो कंसेप्ट डेवलप होगा वो आसानी होगा समझने में, जो कनेक्शन होगा उसको समझने में आसानी होगा। तो बेसिक चीज़ें देख लेते हैं कि इंजीनियरिंग मैकेनिक्स बेसिकली होता क्या है। ठीक है, तो इंजीनियरिंग मैकेनिक्स जो है it is the study of state और, और rigid body, it is the study of, it is the study of state of the rigid body under the application of external force. It is the study of state of the rigid body under the application of external force. इसका मतलब क्या हुआ, जब एक्सटर्नल फोर्स लगाया जाएगा, जब एक्सटर्नल फोर्स लगाया जाएगा रिजिड बॉडी पर, तब उसकी स्टेट क्या होगी। जब एक्सटर्नल फोर्स लगाया जाएगा, ये कोई मान लेते हैं ये हमारा बॉडी है, इसके ऊपर जब हम कोई एक्सटर्नल फोर्स लगाएँगे, एक्सटर्नल फोर्स लगाएँगे तो इस बॉडी का जो होगा स्टेट क्या होगा। तो स्टेट का मतलब होता है बॉडी की कंडीशन क्या होगी, मतलब बॉडी या तो रेस्ट में होगा या तो फिर मोशन में होगा। स्टेट का मतलब condition of a body, body होगा या तो रेस्ट में होगा या फिर मोशन में होगा। बॉडी यदि रेस्ट में होगा तो क्या होगा, बॉडी इज इन इक्विलिब्रियम। यदि मोशन में होगा तो body is in, body is not in equilibrium. जब बॉडी मोशन में होगा तो इक्विलिब्रियम में नहीं होगा। तो जब भी इस बॉडी पे हम फोर्स लगाते हैं तो उसकी क्या स्टेट होगी, उसकी क्या कंडीशन होगी, इसके बारे में हम लोग स्टडी करते हैं। किसमें, इंजीनियरिंग मैकेनिक्स में। Engineering mechanics are study the application of rigid body. इसमें जो है मैकेनिक्स में हम रिजिड बॉडी के बारे में स्टडी करते हैं। ठीक है, तो इसमें जो जो भी टर्म है वो बहुत इंपॉर्टेंट, जैसे कि स्टडी, स्टडी हो गया, स्टेट हो गया, रिजिड बॉडी हो गया और एक्सटर्नल फोर्स हो गया। तो अब समझते हैं कि स्टडी क्या होता है। स्टडी जो होता है, स्टडी एक प्रोसेस होता है। स्टडी एक प्रोसेस होता है जिसमें तीन चीजें होती हैं। पहला ऑब्जर्वर होता है, दूसरा ऑब्जेक्ट होता है, एंड तीसरा जो होता है ऑब्जर्वेशन होता है। तो ऑब्जर्वर, ऑब्जर्वर होता कौन है? ऑब्जर्वर जो होता है like you and me. Observer कौन होता है? Like you and me. Object जो होता है, ऑब्जेक्ट जो होता है वो क्या होता है? एक सिस्टम होता है, सिस्टम होता है। और ऑब्जर्वेशन जो होता है एक प्रोसेस होता है। मान लेते हैं यहाँ पे, यहाँ पे कोई स्टडी चलती है, यहाँ पे कोई स्टडी चल रही, ये मान लेते हैं कि मैं हूँ या फिर आप हो, ठीक है। यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट है और यहाँ से हम ऑब्जर्व कर रहे हैं। तो जो ये जो होता है इसके बारे में स्टडी कर रहे हैं, मतलब ये जो ऑब्जेक्ट है और हम ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं, जो भी यहाँ से स्टडी करते हैं उसको हम ऑब्जर्व कर रहे हैं। तो ये जो हो गया ऑब्जेक्ट हो गया। तो स्टडी का मतलब होता है, स्टडी एक प्रोसेस होता है जिसमें ऑब्जर्वर, ऑब्जेक्ट और ऑब्जर्वेशन होता है। तो इंजीनियरिंग, इंजीनियरिंग जो ये रिजिड बॉडी हो गया, रिजिड बॉडी, स्टडी का मतलब तो समझ के, स्टेट का मतलब होता है, स्टेट का मतलब क्या हो जाता है? Condition, condition of a body, body. और जो हमारे पास जो एक रिजिड बॉडी होता है, रिजिड बॉडी का मतलब ये हो जाता है कि इसके ऊपर जब कोई एक्सटर्नल फोर्स लगे तो ये बॉडी जो होता है डिफॉर्म नहीं करेगा, उसको हम लोग बोल देते हैं रिजिड बॉडी। एक ऐसा बॉडी, एक ऐसा बॉडी, एग्जाम्पल समझिए कि ये बॉडी है, इसके ऊपर जब भी हम एक्सटर्नल फोर्स, एक्सटर्नल फोर्स में भी टेंसाइल और या कंप्रेसिव, ठीक है, तो कंप्रेसिव फोर्स भी हो सकते हैं या फिर टेंसाइल फोर्स भी हो सकते हैं, कोई भी फोर्स हो सकता है, ठीक है। तो जब ये एक्सटर्नल बॉडी पे, कोई एक्सटर्नल बॉडी पे यदि हम फोर्स लगाएंगे, कोई बॉडी है उसके ऊपर यदि हम एक्सटर्नल फोर्स लगाते हैं तो उसके अंदर कोई भी डिफॉर्मेशन नहीं होता है, ठीक है, उसको हम लोग बोल देते हैं रिजिड बॉडी। क्या बोल देते हैं उसको हम? रिजिड बॉडी, ठीक है। It means the body should not be deform under the action of externally applied force. जब कोई एक्सटर्नल अप्लाइड फोर्स उस पे लगाएंगे तो बॉडी के अंदर डिफॉर्मेशन नहीं होगा, उसी को हम लोग क्या बोल देते हैं? रिजिड बॉडी बोलते हैं, ठीक है। इंजीनियरिंग मैकेनिक्स में जो इंजीनियरिंग मैकेनिक्स होता है, इंजीनियरिंग मैकेनिक्स में हमें फिजिकल क्वांटिटी के बारे में पढ़नी होती है, ना कि केमिकल क्वांटिटी के बारे में, ना ही बायोलॉजिकल प्रॉपर्टीज हो तो बायोलॉजिकल क्वांटिटी है तो उसके बारे में। कभी-कभी तो लोग इमोशनल क्वांटिटी की भी बातें करने लग जाते हैं। मैकेनिक्स में ना हमें इमोशंस पढ़ना है, ना केमिकल, ना उसकी बायोलॉजिकल प्रॉपर्टी पढ़नी है, हमको इसमें फिजिकल प्रॉपर्टी पढ़नी होती है। जो हमारे पास पहला जो था वो रिजिड बॉडी था, और दूसरा टाइप का जो बॉडी है हमारे पास कौन सा है? इलास्टिक या डिफॉर्मेबल बॉडी, ठीक है। इसका मतलब ये हो जाता है it is a body regain its original shape and size after the removal of force is called elastic body. इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि जब इस बॉडी पे, ये बॉडी है, इसके ऊपर जब मान लेते हैं हम ये फोर्स लगाएंगे, ये फोर्स लगाएंगे, यहाँ समझिए कि ये कोई एक बॉडी है, ये कोई बॉडी है, इसके ऊपर यदि हम फोर्स लगाएंगे तो इसके अंदर कुछ ना कुछ डिफॉर्मेशन हो जाएगा। मान लेते हैं ये, ये जो है बॉडी का शेप जो है, बॉडी का शेप कुछ ऐसे हो गया, ये हो गया, जब इसके ऊपर हम फोर्स लगाएंगे तो, ठीक है। जब ये हम फोर्स रिमूव कर देंगे तो ओरिजिनल फिर से ये इसी शेप में आ जाएगा जिस शेप में पहले था, तो उसको हम लोग बोल देते हैं रिजिड बॉडी। तो रिजिड बॉडी जो होता है या तो लीनियर इलास्टिक बॉडी होगा, स्टेबल, अनस्टेबल या फिर नेचुरल कंडीशन में होगा, फिर या फिर दूसरा बॉडी जो होता है नॉन लीनियर इलास्टिक बॉडी होता है। तो क्या होता है उसके बारे में हम डिटेल में स्टडी करेंगे।
जब हम strain stress ग्राफ जब पढ़ेंगे उसके बारे में वहाँ पे हम स्टडी करेंगे कि कौन सा बॉडी जो होता है लीनियर होता है, कौन सा नॉन लीनियर होता है। सिंपल यदि मैं आपको यहाँ पे बताऊँ तो ये यदि कोई ग्राफ है तो यदि स्ट्रेट लाइन हो रहा है इस मटेरियल का stress, ये आपका हो गया strain और ये stress, stress strain stress का जो ग्राफ होगा तो सिंपली स्ट्रेट लाइन जो होगा उसको हम बोल देते हैं लीनियर इलास्टिक, और जब हमारा एक कर्व फॉर्म होने लगता है तो उसको हम लोग बोल देते हैं नॉन लीनियर इलास्टिक बॉडी। और ये जो फ्लूइड मैकेनिक्स होता है, फ्लूइड मैकेनिक्स में हम लोग क्या करते हैं, it is the study of liquid and gases. या तो फिर जो फ्लूइड होगा या तो रेस्ट में हो सकता है या फिर मोशन में हो सकता है। फ्लूइड में जो होता है इसके जो मॉलिक्यूल्स होते हैं प्रेजेंट होते हैं वो मूव करते रहते हैं कंटिन्यूसली। ये जो मान लेते हैं इसके अंदर जो लिक्विड होते हैं वो मूव करते रहते हैं, मॉलिक्यूल्स जो होते हैं वो, वो मूव करते रहते हैं, उसके अंदर मोशन होता रहता है। तो फ्लूइड मैकेनिक्स में हम गैस और लिक्विड के बारे में स्टडी करते हैं। अभी तक जो हम लोगों ने पढ़ा वो था कुछ बेसिक चीज़ें जिसके बारे में जाननी जरूरी थी कि कौन फ्लूइड मैकेनिक्स में क्या पढ़ने होते हैं, मैकेनिक्स में क्या पढ़ने होते हैं और सॉलिड मैकेनिक्स में क्या पढ़ने हैं। तो ये कुछ बेसिक चीज़ें थी जिसके बारे में हमको जाननी जरूरी थी, ठीक है। अब जो हमारा नेक्स्ट होता है जब Strength Of Materials, इसके बारे में स्टडी करेंगे तो इससे पहले हमको एनालिसिस करनी पड़ेगी कि ये जो मटेरियल्स है, मतलब हम एनालिसिस करते हैं कि इसमें सिलेबस क्या क्या है, तो सिलेबस देख लेते हैं सबसे पहले। पहले तो पहला जो होता है, पहला चैप्टर जो इसमें पढ़नी है हमको प्रॉपर्टीज ऑफ मेटल्स, क्योंकि किसी भी चीज़ की एनालिसिस करेंगे तो सबसे पहले हमको उसकी प्रॉपर्टीज, चाहे वो फ्लूइड मैकेनिक्स हो चाहे वो सॉलिड मैकेनिक्स हो, किसी भी मटेरियल्स की प्रॉपर्टीज के बारे में जानकारी हमें चाहिए, तभी तो हमें पता चलेगा कि कौन कौन सी फोर्सेस उसके बिहेवियर के बारे में, तभी तो हमको पता चल, चल, चलेगा जब हम उसके प्रॉपर्टीज के बारे में एनालिसिस करेंगे, स्टडी करेंगे, ठीक है। नहीं, जब प्रॉपर्टीज पता चलेगा, strain and stress and strain के बारे में पढ़ते हैं। शेयर, फिर जो सेकंड चैप्टर होता है उस, उसमें हम shear force and binding moment के बारे में पढ़ते हैं कि शेयर फोर्स होता क्या, बाइंडिंग मोमेंट होता क्या है। नेक्स्ट जो थर्ड चैप्टर है उसमें हम principal stress and principal strain के बारे में पढ़ते हैं। नेक्स्ट जो फोर्थ चैप्टर होते हैं उसके बारे में हम लोग पढ़ते हैं थ्योरी ऑफ फेल्योर, कुछ थ्योरी होते हैं फेल्योर के, उसके बारे में हम लोग स्टडी करते हैं, कौन कौन से थ्योरी हैं वो हम जब वो पढ़ेंगे तो उस चैप्टर में देखेंगे। फिर पांचवा चैप्टर जो हमारे पास आ जाता है वो डिफ्लेक्शन ऑफ बीम। बीम होते हैं, जो बीम जो होते हैं डिफ्लेक्ट करते हैं, उनके कौन कौन से मेथड होते हैं, उसको जो डिफ्लेक्शन होते हैं, कितनी डिफ्लेक्शन हो रही है बीम में, इसको कैलकुलेट करने का बहुत सारे मेथड्स होते हैं, उसके बारे में हम स्टडी करेंगे जब ये चैप्टर पढ़ेंगे। Then pressure भी सील होता है, छठा चैप्टर जो हमारे पास प्रेशर भी सील है। Then सातवां चैप्टर जो हमारे पास टॉर्सन एंड शाफ्ट होते हैं। आठवां चैप्टर शेयर सेंटर, नौवां चैप्टर कॉलम्स के बारे में पढ़ने, कॉलम्स जो होते हैं किस किस टाइप की कॉलम होती है, लॉन्ग कॉलम होती है, शॉर्ट कॉलम होती है, कौन कौन सी कॉलम्स को कौन कौन सी थ्योरी के बेस रख के उसको हम स्टडी करते हैं, एनालिसिस करते हैं, उसके बारे में पढ़ना है। और जो लास्ट चैप्टर हमारे पास हो जाते हैं वो है स्प्रिंग्स, स्प्रिंग्स के बारे में हमको पढ़नी है। तो ये हो गया एक जो है हमारे पास Strength Of Materials का ओवरव्यू कि हम लोगों को क्या-क्या पढ़नी है Strength Of Materials के अंदर में। तो ये सिलेबस है और ये जितने सारे जो होते हैं Strength Of Materials जो होते हैं <clears throat> बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। जितने सारे एग्जाम होते हैं, आ, जैसे कि आपको gate हो गया, इंजीनियरिंग सर्विस हो गया, स्टेट इंजीनियरिंग सर्विस हो गया, ssc je हो गया, जितने सारे एग्जाम होते हैं Strength Of Materials का जो इंपॉर्टेंस होता है बहुत ही ज़्यादा होता है, इसका वेटेज जो होता है बहुत ही ज़्यादा होता है। कोई भी एग्जाम ले लीजिए आप, जितने सारे एग्जाम होते हैं।
तो जितने सारे एग्जाम होते हैं, जो भी जितने सारे एग्जाम होते हैं उसमें एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट नहीं होता है, बल्कि ये जब आप उस एग्जाम को क्वालिफाई करके, जब आप उस एग्जाम को क्वालिफाई करके इंटरव्यू में पहुंचते हैं उसके लिए भी बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट होता है। जब वो इंटरव्यूअर आपसे पूछता है कि बेटा आपका इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट कौन सा है, यदि आप बोलते हो कि सर मेरा जो फेवरेट सब्जेक्ट है, जो आप पूछता है कि बेटा आपका फेवरेट सब्जेक्ट कौन सा है, तो आप बोलते हो कि सर मेरा favourite subject strength of materials है, तो उसका जो इम्पैक्ट होता है इंटरव्यूअर पे बहुत ही ज़्यादा पड़ता है, क्योंकि उनको भी पता होता है कि strength Of Materials जो होता है कितना इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट होता है एक सिविल इंजीनियर के लिए। तो ये सब्जेक्ट जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट होते हैं ये strength of materials exam point of view से, और जो इंटरव्यू होता है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये सब्जेक्ट बहुत ही ज़्यादा वेटेज रखता है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसलिए इसके बारे में हम लोग को अच्छे से स्टडी करनी चाहिए और हम लोग एकदम बेसिक से शुरू करके और एकदम जो है एक इंटरव्यू लेवल तक की स्टडी करेंगे इसमें। अब जो है हमको देखना है Strength Of Materials. तो सिंपली यदि मैं आपसे पूछूं कि बेटा Strength Of Materials होती क्या है, Strength Of Materials का मतलब क्या होता है, तो आप क्या बोलोगे कि सर किसी भी चीज़ की, किसी भी चीज़ की स्ट्रेंथ का मतलब होता है कि जब भी उसके ऊपर कोई भी फोर्स लग रहा हो, जब भी उसके ऊपर कोई भी फोर्स लग रहा हो तो उसका जो रिस्पॉन्स डेवलप हो रहा होगा, उसका जो रिस्पॉन्स डेवलप हो रहा होगा वही उसकी स्ट्रेंथ है, वही उसकी स्ट्रेंथ है। जब बॉडी, जब कोई भी बॉडी रिस्पॉन्स डेवलप करती है, जब कोई भी बॉडी रिस्पॉन्स डेवलप करती है तब उस रिस्पॉन्स की स्टडी की जाती है। जब उस, जब कोई भी बॉडी रिस्पॉन्स डेवलप करती है तब उस रिस्पॉन्स की स्टडी की जाती है। अलग-अलग क्राइटेरिया के बेस रख के, रख के हम लोग स्टडी करते हैं किसमें, Strength Of Materials में। वो कौन-कौन से बेस होते हैं, वो स्टिफनेस या फिर स्ट्रेंथ क्राइटेरिया होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे Strength Of Materials जो होते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, सॉलिड मैकेनिक्स भी बोलते हैं। Strength Of Materials को क्या बोल देते हैं, सॉलिड मैकेनिक्स भी बोलते हैं, बोलते हैं। तो सॉलिड मैकेनिक्स में जो है हमको इसका जो यदि हम संधि विच्छेद कर दे, सॉलिड और सेकेंड पार्ट जो होता है हमारा मैकेनिक्स, तो सॉलिड का मतलब हो जाता है कंपैक्ट बॉडी और मैकेनिक्स का मतलब हो जाता है स्टडी ऑफ मोशन और मूवमेंट, ठीक है। तो कंपैक्ट बॉडी का मतलब क्या हो गया कि ये हमारा एक बॉडी है, इसके अंदर जो मॉलिक्यूल्स है एकदम बढ़िया सा गोल गोल सा मॉलिक्यूल्स है, वो एकदम पास पास है, कंपैक्ट है, जुड़े हुए हैं। तो ये क्या हो गया, एक कंपैक्ट बॉडी हो गया। कंपैक्ट बॉडी मतलब ये मॉलिक्यूल्स जो है एकदम पास पास है, ये पास पास है। और जो हमारे पास मैकेनिक्स होता है, मैकेनिक्स का मतलब होता है स्टडी ऑफ मोशन और मूवमेंट। तो यहाँ पे आपको पूछे कि व्हाट इज सॉलिड मैकेनिक्स, तो solid mechanics means, solid mechanics is just the study of response और behaviour of a deformable body. आपसे कोई पूछे कि बेटा सॉलिड मैकेनिक्स क्या होता है, तो आप बोलोगे कि sir solid mechanics is just the study of response और behaviour of a deformable body.
तो जो जो Strength Of Materials की जो डिफिनीशन होती है क्या होती है? Strength of material is branch of applied mechanics that deals with the behavior of solid body is subjected to various types of loading and internal force developed due to these loading. In strength of materials, we study the internal resistance developed due to determination of elastic body under the action of load. हम लोग Strength Of Materials में क्या करते हैं, बॉडी का जो है, जो डिफॉर्मेबल बॉडी है उसके बारे में हम स्टडी करते हैं, एनालिसिस करते हैं कि कौन-कौन से फोर्सेस को किस किस टाइप से हैंडल कर सकती हैं, इनके बारे में हम लोग स्टडी करते हैं। जब हम Strength Of Materials की एनालिसिस करते हैं, जब हम Strength Of Materials की एनालिसिस करते हैं तो एनालिसिस करने से पहले हम लोग कुछ एजम्पशन लेते हैं। तो कौन-कौन से एजम्पशन लेते हैं? जब भी हम मतलब किसी भी मटेरियल्स की एनालिसिस करते हैं तो Strength Of Material में जो हम लोग कुछ एनालिसिस ले, एजम्पशन लेके चलते हैं एनालिसिस करने के लिए, तो वो कौन-कौन से एजम्पशन होते हैं? जो पहला एजम्पशन होता है कि material is homogeneous and elastic. पहला एजम्पशन जो होता है क्या होता है? Materials is homogeneous and elastic. तो बेटा होमोजीनियस का मतलब क्या होता है? होमोजीनियस का मतलब ये होता है कि same properties at every point, किसी भी मटेरियल की जो प्रॉपर्टीज होगी वो किसी भी पॉइंट पे सेम होगी। यदि होमोजीनियस मटेरियल्स है, कोई भी होमोजीनियस मटेरियल्स है, तो किसी भी पॉइंट पे उस मटेरियल्स की जो प्रॉपर्टीज होगी वो सेम होगी। आइसोट्रॉपिक, आइसोट्रॉपिक का मतलब ये हो जाता है बेटा, आइसोट्रॉपिक का मतलब ये हो जाता है कि फिजिकल प्रॉपर्टी जो है, कोई भी मटेरियल यदि आइसोट्रॉपिक है तो उसका जो फिजिकल प्रॉपर्टी होगा वो किसी भी डायरेक्शन में सेम होगा, किसी भी डायरेक्शन में सेम होगा। Properties are equal in all direction. दूसरा जो एजम्पशन लेते हैं वो क्या लेते हैं, superposition theorem is valid for small deformation, so strength of material can be analysis for small deformation only. Second जो एजम्पशन लेते हैं हम लोग क्या लेते हैं कि superposition theorem is valid for small deformation. तो सुपरपोजिशन थ्योरम क्या होता है? तो अकॉर्डिंग टू दिस प्रिंसिपल, जो सुपरपोजिशन थ्योरम का जो प्रिंसिपल होता है, तो according to this principle if member is subjected to various loading, if member is subjected to various loading, then the resultant deformation will be equal to the algebraic sum of the deformation caused by the individual force acted on the member. इसका मतलब क्या हुआ कि ये कोई बॉडी है, ये कोई बॉडी है, इसके ऊपर यदि यहाँ पे मान लेते हैं P1 फोर्स लग रही है, यहाँ पे कोई फोर्स P2 लग रही है, ठीक है, और यहाँ पे जो कोई फोर्स जो है वो P3 लग रही है, P3 फोर्स लग रही है, तो यहाँ पे जो टोटल जो डिफॉर्मेशन होगा, टोटल डिफॉर्मेशन जो ये फोर्स जो लग रही है, तो टोटल डिफॉर्मेशन जो होगा वो क्या हो जाएगा, अल्जेब्रिक सम जो होगा, समेशन ऑफ ऑल, जितना भी P1 ये P2 हो गया और ये P3 हो गया, तो टोटल जो होगा कितना, deflection due to load P1 plus deflection due to load P2 plus deflection due to P3। तो जो ये सुपरपोजिशन थ्योरम ये करता है, किसी भी बॉडी पे यदि अलग-अलग फोर्सेस लग रहे हैं, जितना भी फोर्स एक्ट कर रहा है, तो उसका जो फाइनल जो रिजल्टेंट होगा वो क्या होगा, इंडिविजुअल पे जो फोर्स लगने के कारण जो उसमें डिफॉर्मेशन होगा उसका समेशन होगा।
होता है वही क्या कहलाता है, सुपरपोजिशन थ्योरम। तो सुपरपोजिशन थ्योरम क्या करता है कि according to this principle if member is subjected to various loading then the resultant deformation will be equal to the algebraic sum of the deformation caused by the individual force acted on the member. ये क्या कहता है, सुपरपोजिशन थ्योरम कहता है। जो थर्ड एजम्पशन हम लोग लेते हैं, effect of true strain, stress and true strain is neglected. इसका मतलब क्या हो जाता है कि stress जो होता है, stress को हम लोग बोल देते हैं, क्या बोल देते हैं, force upon area, force upon area. तो जब फोर्स लगता है, जब फोर्स लगता है तो एरिया चेंज होता है। तो जो एरिया होता है ट्रू stress का मतलब जो होता है एक्चुअल, जो पहले एरिया कुछ और थी और जब फोर्स लग गई, फोर्स लगी, मान लेते हैं पहले एरिया ये थी, अब फोर्स लगने के बाद एरिया जो है कुछ ये हो गई, मान लो कंप्रेसिव फोर्स लग रही थी इसके ऊपर तो एरिया ये हो गई। तो इसका जो ओरिजिनल एरिया होगा, इस पर जो, जो भी फोर्स लग रही होगी उसका जो ओरिजिनल एरिया होगा, ये तो ओरिजिनल नहीं हुआ ना, ओरिजिनल तो ये एरिया हो गया ना कि फोर्स लगने का बॉडी का जो एरिया है वो कैसा हो गया, तो ओरिजिनल एरिया जो होगा उसको हम लोग निगलेक्ट करके चलते हैं। ए नॉट जो होता है ओरिजिनल एरिया, जो हमारे पास एक्चुअल, एक्चुअल stress जो होता है, मतलब ट्रू जो होता है, एक्चुअल एरिया जो होता है, जो लोड लगने के बाद जो या तो फिर एक्सपांशन होगा या फिर कॉन्ट्रैक्शन हो जाएगा, जो भी हो जाएगा, या तो फिर ये बॉडी एक्सपांड कर जाएगा या कॉन्ट्रैक्ट कर जाएगा, जो भी फोर्स लग रहे होंगे उसके अकॉर्डिंग हो जाएगा। तो जो फोर्स लगने के बाद जो एरिया होगा वो एरिया होता है, क्या होता है, एक्चुअल एरिया, और उस stress को बोल देते हैं हम लोग एक्चुअल stress, और strain को बोल देते हैं हम लोग एक्चुअल strain. तो वो जो हमारा ट्रू stress और ट्रू strain होता है उसका जो इफेक्ट होता है उसको हम लोग इसमें निगलेक्ट करके चलते हैं। तो ये कुछ एजम्पशन था जो हम som strength of materials में लेके चलते हैं, जब भी हम इसका एनालिसिस करते हैं तो ये एजम्पशन लेके चलते हैं। किसी भी चीज़ की जो फेल्योर होती है, किसी भी बॉडी की जो फेल्योर होगी होगी जनरली दो चीज़ों पे डिपेंड करती है, दो चीज़ों पे डिपेंड करता है। अगर, अगर मैं आपसे पूछूं, अगर मैं आपसे पूछूं कि बेटा ये बीम है, अगर मैं आपसे पूछूं बेटा ये बीम है, ये फेल हो सकती है, हो सकती है, समझना यहाँ पे कंसेप्ट है। अगर मैं बोलूं कि बेटा ये बीम है, ये फेल हो सकती है, तो फेल होने का मतलब हमेशा दो चीज़ें होती है। फेल होने का मतलब हमेशा दो चीज़ें होती है। First thing is that failure can be on the basis of strength criteria and second failure can be on the basis of stiffness criteria. कोई भी जो बॉडी है वो दो तरीके से फेल माना जाएगा, दो तरीके से फेल हो सकती है। पहला जो होता है स्ट्रेंथ क्राइटेरिया। स्ट्रेंथ क्राइटेरिया का मतलब होता है सिंपली कि उस, उसकी ताकत, ताकत कैसे जानेंगे, तो उसको तोड़ के जानेंगे कि कितनी फोर्स पे वो टूट गया, वही उसकी स्ट्रेंथ कहलाएगी। और जो दूसरा होता है स्टिफनेस क्राइटेरिया। स्टिफनेस क्राइटेरिया का मतलब होता है डिस्ट्रॉयशन। कोई भी मेंबर जो है डिस्ट्रॉयड हो गया, डिस्ट्रॉयशन का मतलब क्या हो जाएगा, डिस्ट्रॉयशन का मतलब ये हो जाएगा कि मटेरियल या तो बेंड हो गया, ट्विस्ट हो गया, उसके अंदर डिफ्लेक्शन आ गया, क्रैक्स आ गए, ये सब किसमें आ जाते हैं, डिस्ट्रॉयशन में। तो देखिए एक जो होता है इस बीम पे मान ले लोड लगाए तो ये क्या होगा, सीधे सीधे ये टूट गया। तो इसका मतलब ये कौन से बेसिस पे, स्ट्रेंथ क्राइटेरिया की, मतलब इसकी जो स्ट्रेंथ थी जिस भी लोड पे टूट गई, टूटने से पहले जितना भी लोड को वो वियर किया होगा, झेला होगा, उस यही इस बीम की स्ट्रेंथ कहलाएगी। और दूसरा क्या होगा, जब हम लोड लगाए तो ये बीम टूटी नहीं, लेकिन इसके अंदर क्या हो जाएगा, बेंडिंग आ गई। तो जिस भी फोर्स पे, जिस भी फोर्स पे ये बीम बेंड होने लगे वही इस बीम की ताकत होगी, यही इस बीम की ताकत होगी, मतलब इन टर्म्स ऑफ बेंडिंग, मतलब बेंडिंग में इस बीम की ताकत कितनी होगी, जब बेंड होने से पहले जिस भी फोर्स, जो भी फोर्स होगा वही फोर्स जो होगा वही इसकी बेंडिंग ताकत कहलाएगी। तो कोई भी मटेरियल जो होगा वो दो तरीके से फेल हो सकती है। कौन-कौन से तरीके से फेल हो सकती है, या तो फिर वो स्ट्रेंथ क्राइटेरिया के बेसिस पे फेल हो जाएगा, या तो फिर स्टिफनेस क्राइटेरिया के बेसिस पे उसको फेल माना जाएगा। दोनों ही बेसिस पे कोई भी एक हो तो वो मटेरियल्स को फेल माना जाएगा। तो जब भी इसके अंदर डिफ्लेक्शन हो जाएगा तो फिर ये वर्केबल नहीं होता है, सर्विसेबिलिटी के लिए सही नहीं होता। यदि कोई ब्रिज हो उसके अंदर ब्रिज में यदि कोई डिफ्लेक्शन आ जाए तो फिर इसको हम लोग यूज नहीं कर सकते। तो इसलिए कोई भी हो, या तो टूट जाए या तो फिर डिफ्लेक्शन, बेंडिंग, क्रैकिंग कुछ भी आ जाए तो उसको हम लोग फेल मान के चलते हैं। अब बात ये आती है, अब बात ये आती है कि स्ट्रेंथ होती क्या है। तो ये सॉलिड मैकेनिक्स एक्चुअल में है क्या। देखो, अगर मैं आपसे कहूँ, अगर मैं आपसे कहूँ कि ये एक जो है बीम है, ये एक बीम है, इसकी स्ट्रेंथ बतानी है, ये एक बीम है, इसकी स्ट्रेंथ बतानी है, तो जो बीम के ऊपर जो फोर्स लगाया जाएगा, जो फोर्स लग रहा है बीम के ऊपर, जो फोर्स लग रहा है, जो भी फोर्सेस यहाँ पे, जो भी फोर्सेस इस बीम के ऊपर लग रहा है, टूटने से पहले जितना भी फोर्स को ये रजिस्ट कर लेता है, जितना भी फोर्स को ये रजिस्ट कर लेता है, ये टूटने से पहले जितना भी फोर्स को ये रजिस्ट कर लेता है या बेंडिंग होने से पहले जितना भी फोर्स को ये रजिस्ट कर लेता है, वही इसकी, इस मटेरियल्स की ताकत कहलाती है। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल मुझे दो लोगों को धक्का मारना है, फॉर एग्जाम्पल मुझे दो लोगों को धक्का मारना है, एक बंदा जिम जाता है, बहुत बॉडी, बॉडी वॉडी बना के रखा है, प्रोटीन भी बहुत खाता है, दूसरा बंदा जिम भी नहीं जाता है और खाना भी कम खाता है। दूसरा बंदा जो है जिम भी नहीं जाता है और खाना भी कम खाता है। तो पहले मुझे उसकी प्रॉपर्टी पता चल गई ना, पहले मुझे उस बंदे की प्रॉपर्टी पता चल गई कि ये बंदा जिम भी नहीं जाता, खाना भी कम खाता है, और दूसरा बंदा जो है जिम भी जाता है और प्रोटीन भी खूब खाता है। इसका मतलब, इसका मतलब मुझे किसी को पुश कर, इसका मतलब मुझे किसको पुश करना इजी होगा, जो बंदा जिम नहीं जाता है, जो बंदा जिम नहीं जाता है उसको पुश करना ईजी होगा, क्योंकि खाना भी कम खाता है और उस खाना भी कम खाता है, उसकी प्रॉपर्टी मैंने पता कर ली, उसकी प्रॉपर्टी मैंने पता कर ली। It means, it means that in order to understand, it means that, it means that in order to study of response or behavior of any things, you have to first make yourself understand about the properties of that particular things. Things can may metal or any things, कुछ भी हो सकता है। किसी की रिस्पॉन्स और बिहेवियर को जानने से पहले उसका नेचर और प्रॉपर्टी को पता करोगे। ये हुआ strength of materials का बेसिक, बिल्कुल जीरो से चल रहे हैं। कंसेप्ट बना के रखिएगा, कंसेप्ट बना के रखिएगा तो रिवाइज करने में आसान होगा।
अब मुझे ये पता चल गई कि बेटा किसी भी, किसी भी चीज़ की यदि स्ट्रेंथ पता करनी है, किसी भी चीज़ की स्ट्रेंथ पता करनी है, उससे पहले हमको उसकी प्रॉपर्टीज़ के बारे में स्टडी करनी पड़ेगी ना, स्टडी करनी पड़ेगी। क्यों करनी पड़ेगी स्टडी? क्योंकि हमको उस बॉडी की रिस्पॉन्स जाननी है। यहाँ पे जो आप स्टडी करने वाले हो, करने वाले हो उसका नाम है सॉलिड मैकेनिक्स। सॉलिड मैकेनिक्स बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है कि हम लोग यहाँ पे क्या करने वाले हैं, सॉलिड मैकेनिक्स की स्टडी करने वाले हैं। जो सॉलिड मैकेनिक्स होता है उसको स्टडी करने के लिए हमारे पास एक सिस्टम होता है जिसको हम लोग बोलते हैं, क्या बोलते हैं, सिस्टम अप्रोच बोलते हैं। उसको हम लोग क्या बोल देते हैं, सिस्टम अप्रोच बोल देते हैं। तो सिस्टम अप्रोच क्या कहता है, सिस्टम अप्रोच क्या कहता है कि the matter inside the system remains constant, matter inside the system remains constant but boundary condition may change, molecules, molecules can not be increase और डिक्रीज। तो हम लोगों ने सबसे पहले solid mechanics means we can say that the study of motion और movement of any solid body. तो आप बोलोगे कि सर सॉलिड बॉडी का जो मॉलिक्यूल्स हैं वो उसके अंदर मूवमेंट कैसे होगा? तो बताते हैं, देखो कि ये हमारा कोई सॉलिड बॉडी है, इसके अंदर ये जो है मॉलिक्यूल्स फील है, कंपैक्टेड है, तो कितना बढ़िया गोल गोल मॉलिक्यूल्स हैं, इसके एकदम अटैच हैं। लेकिन सर ये तो बता दो, लेकिन सर ये तो बता दो कि सॉलिड का मोशन कैसे हो जाएगा, सॉलिड का मोशन कैसे हो जाएगा? यदि आपके दिमाग में ये चीज़ें आ रही है, ये क्वेश्चन आ रही है, तो आप बहुत इंटेलिजेंट हो, पूछा करो ये क्वेश्चन। तो समझो, देखो कैसे जो है इसका जो मूवमेंट होगा वो समझो। देखो ये हमारे पास एक बॉडी है, ठीक है, इसमें जो है मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट है, बढ़िया मॉलिक्यूल्स कंपैक्ट प्रेजेंट है, ठीक है। इसके ऊपर जब भी हम फोर्स लगा रहे हैं, इसके ऊपर जब भी हम ये एफ फोर्स लगा रहे हैं तो क्या होगा, जो ये बॉडी जो होगा, ये बॉडी जो होगा, ये मॉलिक्यूल्स तो चेंज नहीं हो रहा, मॉलिक्यूल्स ना ही घट रहा है ना ही बढ़ रहा है, बट ये बाउंड्री कंडीशन जो है वो चेंज हो रही है। बाउंड्री कंडीशन क्या हो रही है, चेंज हो रही है, ठीक है। तो इसके अंदर जो प्रेजेंट है, जो हमारे पास जो मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट है वो तो सेम है, लेकिन ये बाउंड्री कंडीशन जब हम इसको खींच रहे हैं, खींच रहे हैं, मान लेते हैं एक रबर ले लो, एक मोटी सी ये, एक मोटी सी ये रबर ले लो, इसको इधर खींचो, खींचोगे तो क्या होगा, खींचोगे तो क्या होगा कि एक साइड से ये पतला होता जाएगा और एक साइड से लंबा होता जाएगा। मतलब क्या कि इसके अंदर जो है वो बाउंड्री कंडीशन चेंज हो रही है, मॉलिक्यूल्स जो है उतना ही प्रेजेंट है, मॉलिक्यूल्स ये जो है उतना ही प्रेजेंट है, मॉलिक्यूल्स चेंज नहीं हो रहे। तो यहाँ पे जो है आप सॉलिड बॉडी के मूवमेंट की स्टडी करते हो, ना कि मोशन की। ये जो है मोशन नहीं हो रही है इसके अंदर, जो फ्लूइड मैकेनिक्स में हम लोग पढ़ते हैं कि वाटर जो है ये मूव कर रहा है, मोशन हो रहा है इसके अंदर, लेकिन जो सॉलिड बॉडी होते हैं इसको, इसमें हम क्या करते हैं, स्टडी ऑफ जो होते हैं मोशन की स्टडी नहीं करते हैं, इसमें हम मूवमेंट ऑफ सॉलिड बॉडी की स्टडी करते हैं। क्या करते हैं, सॉलिड बॉडी की। या तो ये लेंथ जो होगा, लेंथ इंक्रीज और डिक्रीज कर सकता है, ये इंक्रीज और डिक्रीज कर सकता है, बट ये जो होगा मॉलिक्यूल्स इंक्रीज और डिक्रीज नहीं कर सकता, बाउंड्री कंडीशन चेंज हो सकता है।
लेंथ इंक्रीज और डिक्रीज कर जाना, बैंड कर जाना, ट्विस्ट कर जाना, ये भी एक सर्टेन टाइप की फेल्योर ही होती है। तो ये जो बॉडी होती है, मॉलिक्यूल जो होती हैं ये सेम रहेगी, बट ये बॉन्डिंग कंडीशन चेंज होगा। तो सिस्टम अप्रोच से इसको हम पढ़ते हैं। सिस्टम अप्रोच यही कहती है कि बॉन्डिंग कंडीशन चेंज हो सकती है बट मॉलिक्यूल्स चेंज नहीं होगी। तो इसमें जो होता है, ये जो होता है, इसमें हम मॉलिक्यूल्स जो होता है, जो मूवमेंट होता है, मूवमेंट जो होता है पूरे बॉडी का कराते हैं। देखिए ये पूरे बॉडी मूव हो रहा है ना, कि यहाँ पे आप देखिए बॉन्डिंग कंडीशन चेंज हो रहा है कि जब भी हम फोर्स लगा रहे हैं तो बॉन्डिंग कंडीशन चेंज हो रहा है, एक तरफ से जो है ये पतला होता जा रहा है, एक तरफ से लंबा होता जा रहा है। तो इसमें जो होता है हम मूवमेंट पूरी बॉडी का करा रहे हैं, करा सकते हैं, बॉडी का मूवमेंट जो है पूरे बॉडी का करा सकते हैं और मॉलिक्यूल्स का नहीं करा सकते हैं। हम जो है इसमें सॉलिड मैकेनिक्स में जो है जो मूवमेंट होता है पूरे बॉडी का होता है, ना कि मॉलिक्यूल्स का। मॉलिक्यूल्स जो होता है उसका मूवमेंट नहीं होता है। तो जो सॉलिड मैकेनिक्स है, सॉलिड मैकेनिक्स का जो स्टडी हम लोग करेंगे, कैसे करेंगे, सिस्टम अप्रोच से करेंगे। ठीक है, यहाँ तक हम लोगों ने समझ लिया। तो यहाँ पे हमको क्या करनी है, सॉलिड बॉडी की स्टडी करनी है। तो सॉलिड बॉडी का मीन्स क्या हो जाता है, मेटल्स। तो मेटल्स की प्रॉपर्टी जाननी है हमको, उसके बिहेवियर के बारे में जानना है। तो जो सबसे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट मटेरियल्स होता है, जितने सारे मटेरियल्स होते हैं जो उनमें सबसे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट मटेरियल्स होता है उसको हम लोग क्या बोल देते हैं, माइल्ड स्टील। उसको हम लोग क्या बोल देते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं माइल्ड स्टील। Mild steel. तो माइल्ड स्टील जो होता है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट मटेरियल्स होता है। इस, इसका जो बहुत सारी क्वालिटी होती है, इस मटेरियल्स के अंदर जो प्रेजेंट होती है बहुत सारी क्वालिटी होती है, इसलिए इसको हम लोग यूज करते हैं एज ए कंस्ट्रक्शन मटेरियल्स। इसकी जो क्वालिटी होती है सबसे पहली जो होती है लाइट वेट होता है, बहुत ही लाइट वेट हल्का होता है, जिस कारण से हम लोग इसका यूज करते हैं। दूसरा जो होता है वो कोएफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपांशन जो होता है वो सेम होता है। कैसा होता है, कंक्रीट के जैसा। जितना कंक्रीट का जो थर्मल एक्सपांशन होगा उसी वैसा ही थर्मल एक्सपांशन किसका होगा, होता है माइल्ड स्टील का होता है। मतलब थर्मल एक्सपांशन जो होता है वो भी सेम होता है और इलास्टिक मॉडुलस जो होता है वो भी सेम होता है। किसका, कंक्रीट और जो हमारे पास माइल्ड स्टील है उसका, दोनों का। तो जो कोएफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपांशन होता है, कोएफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपांशन का मतलब ये होता है कि जब टेम्परेचर बढ़ेगा, जब टेम्परेचर बढ़ेगा, ये कोई बॉडी है, ये कोई बॉडी है, जब टेम्परेचर इंक्रीज करेगा, जब टेम्परेचर जो होगा इंक्रीज करेगा तो ये बॉडी जो है एक्सपांड करेगा। ये बॉडी जो है ये मान लीजिए फैलना चाहेगा, एक्सपांड करेगा, टेम्परेचर इंक्रीज करेगा, या टेम्परेचर डिक्रीज करेगा तो ये फिर कॉन्ट्रैक्ट होना चाहेगा। तो इसके अंदर जो रेनफोर्समेंट होगा, ये रेनफोर्समेंट जो स्टील डाल के हम लोग रखे हुए हैं, तो क्या होगा कि जब एक्सपांड होना शुरू हो जाएगा तो थर्मल एक्सपांशन जब इन दोनों मटेरियल्स का कंक्रीट और स्टील जो है इसका सेम है, तो क्या होगा कि जब एक्सपांशन होना होगा तो जितना ही एक्सपांशन ये कंक्रीट ये स्टील का होगा उतना ही एक्सपांशन कंक्रीट का होगा, तो दोनों के बीच में जो बॉन्डिंग होगी वो बनी रहेगी। यदि थर्मल एक्सपांशन दोनों का अलग अलग रहेगा तो जब टेम्परेचर इंक्रीज या डिक्रीज करेगा तो जैसे कि मान लीजिए थर्मल इंक्रीज और डिक्रीज करेगा तो वो अपने अपने हिसाब से इंक्रीज और डिक्रीज करेगा। जो एक्सपांशन या कॉन्ट्रैक्शन होगा उस मटेरियल के बीच में, यदि थर्मल एक्सपांशन दोनों मटेरियल का अलग अलग होगा तो उस कारण से क्या होगा, दोनों के बीच में जो बॉन्डिंग होगी वो टूट जाएगी। जब बॉन्डिंग टूट जाएगी तो कोई भी स्ट्रक्चर का जो स्ट्रेंथ होगा वो वीक हो जाएगा और वो कोलैप्स हो जाएगा, बहुत ही कम लोड पे कोलैप्स हो जाएगा, बिकॉज दोनों मटेरियल जो है अलग अलग टाइप से बिहेव कर रहा है, इंडिविजुअल बिहेव करेगा, ठीक है। तो मटेरियल्स फेल हो जाएगा। तो इसलिए जो हम हमारे लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि इसका जो है थर्मल एक्सपांशन जो होता है, थर्मल कॉफिशिएंट जो होता है, कॉफिशिएंट वो सेम होता है कॉन्क्रीट के जैसा, इलास्टिक मॉडुलस भी सेम होता है। बहुत सारी प्रॉपर्टीज होती है जो मैच करता है कंक्रीट के साथ, इसलिए हम लोग इसका यूज करते हैं। तो हम लोग क्या, हम लोग क्या करते हैं, एक माइल्ड स्टील का एक छोटा सा जो होता है एक टुकड़ा लेते हैं और उसको हम लोग क्या करते हैं, यूटीएम में रख के फिर उसको टेस्ट करते हैं। यूटीएम का मतलब यूनिवर्सल टेस्टिंग मशीन, ठीक है। तो उसके उस, उसमें जो हम लोग क्या करते हैं, एक्सियल फोर्स लगाते हैं। एक्सियल फोर्स का मतलब जो होता है, जो फोर्स एक्स एक्सिस के अलोंग हो या फिर लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के अलोंग हो, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एक्सियल फोर्स बोल देते हैं, ठीक है। तो इन सब जो होता है तो हम माइल्ड स्टील को यूटीएम में रखते हैं, strain जो है डेवलप कराते हैं और stress को जो हम लोग मेजर करते हैं कि कितना strain इसमें होता है तो कितना stress ये डेवलप करता है, ठीक है। तो उसके बारे में हम स्टडी करते हैं। तो उससे पहले जो हम लोगों को उन्हें स्टडी करने से पहले कुछ जो बेसिक टर्म होते हैं उसके बारे में हमको जानना जरूरी है, ठीक है। तो हम लोग देख लेते हैं सबसे पहले stress और strain, क्योंकि हमको जो माइल्ड स्टील का ग्राफ जो बनाना है वो किसके बीच में बनाना है, strain और stress के बीच बनाना है। उससे पहले जब हम ग्राफ प्लॉट करेंगे माइल्ड स्टील का, उससे पहले हमको क्या करना पड़ेगा, stress और strain के जो है उसके बारे में बेसिक चीज़ें जाननी चाहिए कि stress होता क्या है, ठीक है। तो stress is defined as the total force per unit area. Stress can be tensile and compressive in nature depending on the nature of load. ये stress जो होगा, stress क्या होता है, stress और प्रेशर दो यहाँ पे अलग-अलग चीज़ें होती हैं। जो stress होती है वो क्या होते हैं, इंटरनल प्रॉपर्टी होता है, और जो प्रेशर होता है वो एक्सटर्नल प्रॉपर्टी होता है, ठीक है। तो जो stress होता है, stress को हम सिग्मा से डिनोट करते हैं, तो सिग्मा इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, एफ अपॉन ए, मतलब फोर्स, एफ का मतलब फोर्स और ए का मतलब एरिया। एरिया कौन सा होता है, वो क्रॉस सेक्शनल एरिया होता है, ठीक है। और इसका यूनिट जो होता है न्यूटन पर एम एम स्क्वायर में होता है, ठीक है। तो stress क्या होता है, stress इंटरनल प्रॉपर्टी होता है। जब भी किसी के ऊपर फोर्स लगेगा तो उसका जो इंटरनल रेजिस्टेंस डेवलप होगा उस बॉडी का, वही हम क्या कहलाएगा, stress कहलाता है, ठीक है। दूसरा जो चीज़ होता है strain. Strain का मतलब क्या हो जाता है कि strain is equal to होता है change in length upon original length, कि उसके ऊपर जब भी हम फोर्स लगा रहे हैं किसी भी मटेरियल्स के ऊपर, तो उस, उस मटेरियल्स का जो होगा लेंथ जो होगा चेंज करेगा, या तो इंक्रीज करेगा या डिक्रीज करेगा, वो डिपेंड करेगा कि कौन सा फोर्स के नेचर पे। यदि हम कंप्रेसिव फोर्स लगा रहे हैं तो वो डिक्रीज करेगा, यदि हम टेंसाइल फोर्स लगा रहे हैं तो इंक्रीज करेगा। मान लेते हैं इसमें हम कम टेंसाइल फोर्स लगा रहे हैं, टेंसाइल फोर्स लगा रहे हैं, इसका जो लेंथ है, इसका लेंथ एल है अभी। और जब हम इसके अंदर जब हम फोर्स लगा दिए तो ये जो है कलर चेंज कर लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। जब हम इसके ऊपर फोर्स लगाए तो ये, ये जो होगा कुछ, ये जो मटेरियल्स होगा कुछ ऐसा एक्सपांड कर जाएगा, ऐसा एक्सपांड कर गया, ठीक है। तो एक्स, ये एक्सपांशन होगा इसके अंदर, ठीक है। तो ये चेंज इन लेंथ होगा, चेंज इन लेंथ कितना होगा, ये मान लो डेल एल बाई टू और ये इधर भी डेल एल बाई टू, ठीक है। तो टोटल हमारा क्या हो जाएगा, चेंज इन लेंथ कितना हो जाएगा, जो ओरिजिनल लेंथ था, ओरिजिनल लेंथ था L plus del L by two plus del L by two, तो क्या हो जाएगा डेल एल। तो जो हमारा ओरिजिनल लेंथ, ये जो चेंज इन लेंथ हो जाएगा एल प्लस डेल एल। तो strain यही कहता है change in length del L upon original length जो था एल नॉट, तो strain होता है, यही strain कहलाती है, ठीक है। strain जो होता है यूनिटलेस क्वांटिटी होता है, इसका कोई यूनिट नहीं होता है। तो ये, ये चीज़ें कुछ थी बेसिक Strength Of Materials के, जिसको जानना जरूरी था, ठीक है। अब जो है नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग देखेंगे कि जो stress strain कर्व होता है फॉर माइल्ड स्टील, उसके बारे में हम, हम लोग स्टडी करेंगे कि उसको प्लॉट कर, कैसे करते हैं और जो होता है प्रोपोर्शनल लिमिट क्या होता है, क्या क्या होता है, उसके बारे में हम लोग स्टडी डिटेल में करेंगे। तो ये सब चीज़ें जितना सारा चीज़ अभी तक हमने बताया कि stress क्या होता है, strain क्या होता है, या फिर, अ, स्टिफनेस क्या होती है, स्ट्रेंथ क्या होती है, कौन-कौन से बेसिस पे मटेरियल्स फेल हो जाते हैं, कब फेल मानी जाती है, Strength Of Materials होती क्या है, होती क्या है, जो होता है उसको कौन से अप्रोच से पढ़े जाता है, सिस्टम अप्रोच, सिस्टम अप्रोच होता है क्या, इन सब के बारे में हम लोग जो बेसिक चीज़ें थी इनके बारे में हम लोगों ने अभी स्टडी किया, ठीक है। ये बेसिक जो कंसेप्ट था आज क्लियर हो गया और ये जो थी बेसिक चीज़ें जानना जरूरी थी, ठीक है। तो ये सब कुछ बेसिक चीज़ें थी, इसके बारे में आज हम लोगों ने डिस्कशन किया, ठीक है। जो नेक्स्ट लेक्चर होगा, नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग क्या करेंगे, जो माइल्ड स्टील का जो strain strain कर्व होता है फॉर माइल्ड स्टील का stress strain कर्व होता है, उसके बारे में हम लोग डिटेल में स्टडी करेंगे कि होता क्या है और कैसे प्लॉट करते हैं, ठीक है। Thank you so much.